kamar dard या पीठ दर्द की समस्या से अक्सर लोग परेशान रहते हैं क्योंकि ये समस्या काफी कॉमन है। कमर दर्द या पीठ दर्द की समस्या सबसे ज्यादा 40 साल की उम्र के बाद शुरू होती है। महिलाओं में ये समस्या पीरियड्स और प्रेगनेंसी के दौरान सबसे ज्यादा होती है और उसके अलावा महिलाओं में कमर दर्द की समस्या के पीछे कई कारण हो सकते हैं। अधिकतर महिलाएं कमर दर्द की समस्या से बचने के लिए तमाम प्रकार की दवाओं का सेवन करती हैं, लेकिन फिर भी उन्हें इस समस्या से पूरी तरह आराम नहीं मिलता है। ऐसा नहीं है कि कम उम्र की महिलाओं को कमर दर्द नहीं होता। युवा महिलाओं में भी कमर दर्द के कारण मांसपेशियों में मोच, झटका, हर्निएटेड या डीजनरेटेड डिस्क या साइटिका जैसी समस्याएं आ सकती हैं। इस बारे में मुंबई के एक डॉक्टर ने बताया कि महिलाओं में पीठ दर्द के कई कारण हो सकते हैं, जैसे प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, एंडोमेट्रियोसिस, डिसमेनोरिया यानी दर्द वाले पीरियड्स और प्रेगनेंसी आदि। तो आइए आज आपको इन कारणों के बारे में बताते हैं। प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी में महिलाओं को अक्सर कमर दर्द की समस्या से जूझना पड़ता है। प्रेगनेंसी में कमर दर्द की समस्या में सबसे ज्यादा दर्द कमर के ठीक नीचे और टेल बोन के पास होता है। पांचवें महीने के बाद कमर में होने वाला दर्द बढ़ जाता है और इसकी वजह से महिलाओं को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ऑस्टियोपोरोसिस। 40 साल की उम्र की महिलाएं एस्ट्रोजन की कमी के कारण प्री मेनोपॉज अवधि का अनुभव करती हैं और जिसकी वजह से उनकी हड्डियों पर असर पड़ता है। उम्र बढ़ने की वजह से भी पीठ दर्द के कई कारण होते हैं, जैसे स्पॉन्डिलाइटिस, स्पाइनल स्टेनोसिस और डीजनरेटिव डिस्क आदि। मोटापा। मोटापा भी कमर दर्द का एक कारण है। महिलाओं को सही लाइफस्टाइल अपनाकर अपने आप को स्वस्थ रखना चाहिए। उन्हें बैठते समय रीढ़ को सीधा रखना चाहिए, साथ ही साथ रोज व्यायाम करना चाहिए। अगर वो किसी तरह का विटामिन डी और कैल्शियम ले रही हैं तो उन्हें अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। मेनोपॉज। उम्र बढ़ना एक ऐसा बदलाव है जो हर इंसान में देखने को मिलता है। इसी प्रकार एक औरत अपने हर 10 साल में शारीरिक बदलावों को सामना करती है। जब महिला को मेनोपॉज की स्थिति में पहुंच जाती है तो उसे कमर दर्द होना शुरू हो जाता है। सुस्त लाइफस्टाइल। सुस्त लाइफस्टाइल भी कमर दर्द का कारण है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि 40 साल की उम्र में महिलाएं व्यायाम नहीं करती हैं, जिसकी वजह से उनकी जीवन शैली भी खराब होने लगती है। इससे उनका मोटापा बढ़ने लगता है, पेट में समस्याएं भी होने लगती हैं और जिस कारण से हार्मोनल बदलाव, तनाव की समस्या, नींद कम आना, विटामिन डी की कमी आदि बदलाव होने लगते हैं। ये भी कमर दर्द का कारण बनता है। कमर दर्द की समस्या से बचने के लिए अपनाएं ये तरीके। एक्सरसाइज एक ऐसा हथियार है जिससे प्रत्येक प्रकार के व्यायाम जैसे एरोबिक्स, फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइज, बैलेंसिंग जैसी एक्सरसाइज कमर दर्द जैसी समस्याओं को ठीक करने और पीठ के निचले हिस्से में दर्द को रोकने में प्रमुख रूप से मदद करते हैं। हाल ही के एक शोध में ये दिखाया गया है कि कमर दर्द का जोखिम उन महिलाओं में सबसे कम है जो हफ्ते में कम से कम 3 से 5 बार व्यायाम करती हैं। महिलाओं को अपने पोस्चर पर भी ध्यान देना चाहिए और अपनी रीढ़ को सीधा रखना चाहिए। नियमित रूप से व्यायाम करते समय विटामिन डी और कैल्शियम की खुराक लेने के लिए डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। डॉक्टर वजन घटाने के लिए कई सुझाव देते हैं, जिसमें ज्यादा वजन वाली महिलाओं को कम वजन बनाए रखने की सलाह दी जाती है।